Welcome to LearnTogether. मेरा नाम है संजना और इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं भारत की नदियों और बांध से संबंधित प्रश्न। इसके आगे के प्रश्नों को हम लोग इसके पहले वीडियो में देख चुके हैं। ये इसका पार्ट टू है। इसके पार्ट वन को देखने के लिए आप लोग लिंक पे जाएंगे और वहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जा कर के आप लोग देख लेंगे। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि ये बिहार शिक्षक भर्ती, बिहार दरोगा, बिहार एसएससी और इसके साथ साथ भारत में होने वाली सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। तो बिना समय गंवाए हम लोग आते हैं अपने प्रश्न पर। हमारा जो प्रश्न है ये है, नदियों को जोड़ने की योजना का प्रस्ताव किसके शासनकाल में रखा गया था? तो यहाँ पर देख रहे हैं हम लोग क्या चीज़ कि नदियों यानी कि नदियों को जोड़ने की योजना का प्रस्ताव किसके शासनकाल में रखा गया था? तो ये रखा गया था राजग सरकार के, यूपीए सरकार, संयुक्त मोर्चा सरकार या फिर इनमें से कोई नहीं। नदियों को जोड़ने की योजना का जो प्रस्ताव है ये किसके शासनकाल में रखा गया था? तो ये रखा गया था किसके? राजंग सरकार। यहाँ पर जंग होगा, राजंग सरकार में रखा गया था और सबसे पहले इसके तहत गंगा और कावेरी नदियों के जोड़ने को प्रस्ताव को रखा गया था। तवा किसकी सहायक नदी है? तवा एक नदी है और बताना है कि ये किस नदी की सहायक नदी है। महानदी की, गोदावरी की, नर्मदा की या फिर तापी की। तवा जो है ये किसकी सहायक नदी है? तो तवा जो है ये नर्मदा की सहायक नदी है। किसकी? नर्मदा की सहायक नदी है। और एक चीज़ यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि ये नर्मदा की सबसे बड़ी सबसे बड़ी सहायक नदी है। ठीक है, ये क्या है? नर्मदा की सबसे बड़ी सहायक नदी है कौन? तो तवा। ठीक है, और इसकी लंबाई अगर पूछे तो कितना है? एक सौ बहत्तर किलोमीटर इसकी लंबाई है। भारत में सबसे ऊंची ज्वारीय ज्वार भित्ति वाली नदी कौन सी है? सबसे ऊंची, भारत में सबसे ऊंची ज्वारीय ज्वार भित्ति वाली नदी कौन सी है? ये हुगली नदी है, कृष्णा नदी है, कावेरी नदी है या फिर महानदी है? कौन सी नदी है भारत में सबसे ऊंची ज्वारीय ज्वार भित्ति वाली जो नदी है ये है हुगली नदी। हुगली नदी। निम्नलिखित में से कौन सी नदी प्रारंभ में अरुण नदी के नाम से जानी जाती है? निम्नलिखित में से कौन सी नदी है जो कि प्रारंभ में अरुण नदी के नाम से जानी जाती है? ये चंबल नदी है, यमुना नदी है, सोन नदी है या फिर कोसी नदी है? चंबल, यमुना, सोन या फिर कोसी। तो यहाँ हम लोग देखेंगे कि जो कोसी नदी है ये प्रारंभ में अरुण नदी के नाम से जानी जाती है। कोसी नदी का जो उद्गम स्थल है वो कहाँ पर है? तो वो है तिब्बत। क्या है? तिब्बत है। कोसी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तिब्बत है। और वहाँ से इसकी जो मुख्य धारा होती है उसे अरुण नदी के नाम से जाना जाता है। तो प्रारंभ में कोसी नदी जो है ये अरुण नदी के नाम से जानी जाती है।
इन पश्चिम वाहिनी नदियों में कौन दो पर्वत श्रेणियों के बीच बहती है? पश्चिम वाहिनी नदियों में कौन दो पर्वत श्रेणियों के बीच बहती है? यानी कि पश्चिम वाहिनी नदियाँ, यानी कि जो पश्चिम की ओर नदी बह रही है तो वो पश्चिम वाहिनी नदियाँ हुई और दो पर्वत श्रेणियों के बीच में बहती है तो ये माही नदी होगा, साबरमती नदी, शरावती नदी या फिर नर्मदा नदी। कौन सी नदी होगी? तो ये होगी नर्मदा नदी। नर्मदा नदी जो है ये पश्चिम की ओर बहती है और दो पर्वत श्रेणियों के बीच में ये नदी जो है ये बहती है। और वो दो पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो विंध्य पर्वत है और कौन है? तो और सतपुड़ा पर्वत है, ठीक है। विंध्य पर्वत है और सतपुड़ा पर्वत है, ठीक है। तो विंध्य और सतपुड़ा के बीच में इस प्रकार से जो है ये क्या है, नर्मदा नदी बहती है। निम्नलिखित में से किस नदी को उड़ीसा का शोक कहा जाता है? तो उड़ीसा का शोक किस नदी को कहा जाता है? वैतरणी नदी को, दामोदर नदी को, महानदी को या फिर ब्राह्मणी नदी को? वैतरणी नदी, दामोदर नदी, महानदी या फिर ब्राह्मणी नदी, किस नदी को उड़ीसा का शोक कहा जाता है? तो उड़ीसा का शोक कहा जाता है महानदी को। महानदी को उड़ीसा का शोक कहा जाता है। गोदावरी नदी कहाँ से होकर बहती है? तो गोदावरी नदी जो है ये कहाँ से होकर के बहती है? महाराष्ट्र, कर्नाटक व आंध्र प्रदेश से, महाराष्ट्र, कर्नाटक, उड़ीसा व आंध्र प्रदेश से, महाराष्ट्र व आंध्र प्रदेश से या फिर महाराष्ट्र, उड़ीसा व आंध्र प्रदेश से, ठीक है। तो यहाँ पर ये ऑप्शन दिया हुआ है, बताना है कि गोदावरी नदी कहाँ से बहती है। तो गोदावरी नदी के बारे में कुछ हम लोग जान जाते हैं। गोदावरी नदी जो है इसका उद्गम स्थल कहाँ है? तो इसका उद्गम स्थल जो है ये महाराष्ट्र में नासिक के पास त्रयंब त्र्यंबकेश्वर से निकलती है। महाराष्ट्र में नासिक के पास त्र्यंबकेश्वर से निकलती है ये गोदावरी नदी और ये बंगाल की खाड़ी में जाकर के गिर जाती है। इसके बीच में अगर हम लोग देखें तो ये किस किस राज्य से होकर के गुजरती है? तो ये किस राज्य से होकर के गुजरती है? तो ये महाराष्ट्र, महाराष्ट्र से होकर के गुजरती है। इसके बाद से क्या हो जाएगा? छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र के बाद छत्तीसगढ़। इसके बाद हम लोग देखेंगे तो तेलंगाना, और तेलंगाना के बाद अगर हम लोग देखें तो ये क्या हो जाएगा? आंध्र प्रदेश, ठीक है। महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश। अब यहाँ पर हम लोगों के जो ऑप्शन में दिया हुआ है तो कहीं भी छत्तीसगढ़ और तेलंगाना नहीं है, केवल महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश का जिक्र है, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश का। तो हमारा जो सही जवाब होगा वो क्या हो जाएगा? महाराष्ट्र व आंध्र प्रदेश। तो गोदावरी नदी जो है ये महाराष्ट्र में निकलती है नासिक के पास त्र्यंबकेश्वर से, और इसके बाद ये महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश होते हुए बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। और इसके बीच ये चौदह सौ किलोमीटर की दूरी तय करती है। चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर की दूरी ये तय कर लेती है। इंदौर के समीप स्थित जनापाव पहाड़ी स्रोत है। इंदौर इंदौर के पास में स्थित जो जनापाव पहाड़ी है तो वो किसका स्रोत है? महानदी का, आ, माही नदी का, महानदी का, तापी नदी का या फिर चंबल नदी का। इंदौर के समीप स्थित जनापाव पहाड़ी जो है ये आ, किसका स्रोत है, यानी कि किसका स्रोत इसे माना जाएगा? तो ये होगा किसका? चंबल नदी का। किसका? चंबल नदी का। तो इंदौर के समीप स्थित जो जनापाव पहाड़ी है ये चंबल नदी का स्रोत है। सिंधु नदी का उद्गम स्थल है। सिंधु नदी का उद्गम स्थल जो है ये कहाँ पर है? तो ये मानसरोवर झील, मपसातुंग हिमानी, रोहतांग दर्रा, शेषनाग झील। कहाँ पर है सिंधु नदी का उद्गम स्थल? तो इसका सही जवाब हो जाएगा मानसरोवर झील। क्या होगा? मानसरोवर झील। सिंधु नदी का उद्गम स्थल जो है ये मानसरोवर झील है। अगर इससे और थोड़ा डिटेल में पूछ दे तो हमें क्या बताना है कि तिब्बत के मानसरोवर के निकट, तिब्बत में मानसरोवर के निकट एक सीन का बाब, क्या है? सीन का बाब, सीन का बाब नामक एक नामक एक क्या है? एक जलधारा है। एक क्या है? एक जलधारा है, ठीक है, जिससे इसका उद्गम माना जाता है। तो सिंधु नदी का उद्गम स्थल मानसरोवर झील है और थोड़ा डिटेल में जानेंगे तो तिब्बत के मानसरोवर झील के पास में सीन का बाब नामक एक जलधारा है जिससे इसका उद्गम माना जाता है। भारत की लवण नदी के नाम से जानी जाती है। लवण नदी के नाम से कौन सी नदी जानी जाती है? बनास नदी, साबरमती नदी, माही नदी या फिर लूनी नदी। भारत की लवण नदी के नाम से जानी जाती है तो कौन सी नदी है जो कि लवण नदी के नाम से जानी जाती है? तो ये हो जाएगी लूनी नदी। लूनी नदी जो है ये लवण नदी के नाम से जानी जाती है। सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियां हैं। सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियां कौन सी है? सुंदरवन डेल्टा जो कि विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है, इसका निर्माण करने वाली नदी कौन सी है? सिंधु और झेलम, गंगा और सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र या फिर गंगा और झेलम। तो ये नदियाँ कौन सी है? ये नदी है गंगा और ब्रह्मपुत्र। गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियाँ हैं जो कि सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करती है। कौन सी नदी भेड़ा घाट के समीप कपिल धारा जलप्रपात का निर्माण करती है? भेड़ा घाट के समीप कपिल धारा जलप्रपात का निर्माण करती है, वो कौन सी नदी है? गोकक नदी है, शरावती नदी है, नर्मदा नदी है या फिर तापी नदी है। ये नदी कौन सी नदी है? ठीक है, तो ये नदी कौन सी है? तो ये है नर्मदा नदी। कौन सी है? नर्मदा नदी। नर्मदा नदी यानी कि भेड़ा घाटी के समीप कपिल धारा जलप्रपात का निर्माण करती है। और ये जो जलधारा है ये नर्मदा नदी पर, जैसे नर्मदा नदी पर बना हुआ है और ये पहला जलप्रपात है। क्या है? ये पहला जलप्रपात है। भागीरथी और अलकनंदा गंगा में कहाँ पर मिलती है? भागीरथी और अलकनंदा गंगा में कहाँ पर मिलती है? तो ये हो जाएगा गंगोत्री में, देवप्रयाग में, कर्णप्रयाग में या फिर रुद्रप्रयाग में। कहाँ पर मिलती है? तो भागीरथी और अलकनंदा गंगा में कहाँ पर मिलती है? तो ये मिलती है देवप्रयाग में। कहाँ पर? देवप्रयाग में मिलती है। जैसे कि गंगा में मिलती क्या है? अब भागीरथी और अलकनंदा जब दोनों नदियाँ एक साथ मिलती है तो वहीं से इसका नाम क्या हो जाता है? गंगा हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी ज्वार नदमुख का निर्माण करती है? ज्वार नदमुख का कौन सी नदी निर्माण करती है? तो नर्मदा, स्वर्णरेखा, राप्ती, महानदी। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि ज्वार नदमुख का निर्माण करने वाली जो नदी है वो है नर्मदा नदी। नर्मदा नदी ज्वार नदमुख का निर्माण करती है। इसमें गाद का अभाव होता है, जिस कारण से ये ज्वार नदमुख का निर्माण करती है, यानी एक्चुअरी का निर्माण करती है। प्रायद्वीपीय भारत की निम्न नदियों में से कौन से तीन से विशिष्ट रूप से भिन्न है? यानी कि यहाँ पर चार नदियों के नाम दिए गए हैं, उनमें से कौन एक है जो कि तीन से विशिष्ट रूप से भिन्न है? तो ये कृष्णा है, गोदावरी है, नर्मदा है या फिर कावेरी है। कृष्णा, गोदावरी, नर्मदा, कावेरी, यानी कि वो कौन सी नदियाँ हैं? तो इसमें हम लोग देखेंगे कि ये कौन सी नदियाँ हैं। तो ये नदी जो हो जाएगी ये होगी नर्मदा। नर्मदा जो है ये इन तीनों से भिन्न है। ये किस प्रकार से भिन्न है? नर्मदा जो है ये ज्वार नदमुख का निर्माण करती है, एक्चुअरी का निर्माण करती है, लेकिन कृष्णा, गोदावरी और कावेरी नदियाँ जो है ये डेल्टा का निर्माण करती है। तो इस प्रकार से कृष्णा, गोदावरी और कावेरी से नर्मदा नदी भिन्न है। नर्मदा नदी का अधिकांश भाग भारत के किस राज्य में बहता है? तो ये भारत के किस राज्य में बहता है? मध्य प्रदेश में, राजस्थान में, गुजरात में या महानदी महाराष्ट्र में? तो सबसे अधिक जो है नर्मदा नदी का अधिकांश भाग जो है वो किस राज्य में बहता है? तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि नर्मदा नदी किस किस राज्य से गुजरती है। तो ये गुजरती है मध्य प्रदेश से, इसके बाद महाराष्ट्र से, गुजरात से, ठीक है, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र से नर्मदा नदी जो है ये गुजरती है। अब इसमें पूछे कि सबसे ज़्यादा किस राज्य में बहती है ये, तो सबसे ज़्यादा बहती है किस राज्य में? मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा बहती है।
निम्नलिखित में से कौन सी नदी एक्चुअरी नहीं बनाती है? एक्चुअरी या फिर ज्वार नदमुख का निर्माण नहीं करती हैं, इनमें से कौन सी नदी? तो ये मांडवी है, महानदी है, नर्मदा है या फिर तापी है। ठीक है, तो ये इसमें ये बताना है कि कौन सी नदी जो है वो एक्चुअरी का निर्माण नहीं करती है, ज्वार नदमुख का निर्माण नहीं करती है, बल्कि डेल्टा का निर्माण करती है। तो जैसे कि हम लोग जानते हैं कि मांडवी, नर्मदा और तापी ये तीन नदियां जो है ये एक्चुअरी का निर्माण करती है, ज्वार नदमुख का निर्माण करती है। लेकिन महानदी जो है ये डेल्टा का निर्माण करती है। महानदी जो है ये किसका निर्माण करती है? डेल्टा का निर्माण करती है, एक्चुअरी का निर्माण ये नहीं करती है। ये महानदी जो है ये कटक नगर से लगभग सात मील पहले से ही अपने डेल्टा को शुरू कर देती है। तो इस प्रकार से इसका जो डेल्टा है तो वो धीरे धीरे आगे प्रवाहित होकर बंगाल की खाड़ी में मिल जाता है। इनमें से कौन सी नदी कच्छ के रण में समाहित होती है? कौन सी नदी है जो कि कच्छ के रण में समाहित हो जाती है? लूनी नदी, बेतवा नदी, साबरमती या फिर इनमें से कोई नहीं। तो कच्छ के रण में समाहित होने वाली नदी लूनी नदी है। लूनी नदी जो है ये कच्छ के रण में समाहित हो जाती है। भारत की निम्न नदियों में से कौन सी डेल्टा नहीं बनाती है? कौन सी नदी है जो कि डेल्टा का निर्माण नहीं करती है? तो महानदी, ताप्ती नदी, गंगा नदी, गोदावरी नदी। कौन सी नदी है जो डेल्टा का निर्माण नहीं करती है, ज्वार नदमुख या फिर एक्चुअरी का निर्माण करती है? तो ये नदी है ताप्ती नदी। कौन सी है? ताप्ती नदी। महानदी, गंगा और कावेरी जो है ये डेल्टा का निर्माण करती है, ये डेल्टा का निर्माण करती है। लेकिन वहीं अगर हम लोग बात करते हैं ताप्ती नदी की, तो ये किसका? तो ये ज्वार नदमुख का निर्माण करती है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी कृष्णा नदी की सहायक नदी नहीं है? यानी कृष्णा नदी की सहायक नदी इनमें से कौन नहीं है, ये हमें बताना है। तो घाट प्रभा, अमरावती, तुंगभद्रा, मालप्रभा। तो कृष्णा नदी की सहायक नदियों में घाट प्रभा भी है, तुंगभद्रा भी है और मालप्रभा भी है। घाट प्रभा, तुंगभद्रा और मालप्रभा ये कृष्णा नदी की सहायक नदियां हैं। यहाँ पर अमरावती जो है ये कृष्णा नदी की सहायक नदी नहीं है। अमरावती नदी जो है ये कहाँ पर? ये तमिलनाडु में बहती है। कहाँ पर बहती है? तो अमरावती नदी जो है ये तमिलनाडु राज्य में बहने वाली एक नदी है और ये कावेरी नदी की एक उपनदी है।
शिप्रा नदी किसकी, शिप्रा नदी निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? तो शिप्रा नदी महानदी की सहायक नदी है, नर्मदा की सहायक नदी है, गोदावरी की सहायक नदी है या फिर चंबल की सहायक नदी है। तो शिप्रा नदी जो है ये चंबल की सहायक नदी है। शिप्रा नदी चंबल नदी की सहायक नदी है। निम्नलिखित नदियों में से किसका उद्गम भारत में नहीं है? वो कौन सी नदी है जिसका उद्गम भारत में नहीं है? चेनाब नदी, व्यास नदी, सतलज नदी या रावी नदी। इनमें से कौन सी नदी है जिसका उद्गम जो है ये भारत में नहीं है? तो इसमें हम लोग देखेंगे कि जो सतलज नदी है, सतलज नदी इसका उद्गम जो है ये भारत में नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी अमरकंटक के पठार से नहीं निकलती है? अमरकंटक के पठार से नहीं निकलती है, ये कौन सी नदी है? तो तवा नदी है, सोन नदी है, गोदावरी नदी है या फिर नर्मदा नदी है। तवा, सोन, गोदावरी या फिर नर्मदा, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अमरकंटक के पठार से नहीं निकलती है? तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि जो गोदावरी नदी है, गोदावरी नदी ये अमरकंटक के पठार से नहीं निकलती है, बल्कि यहाँ पर हम लोग देखेंगे तो तवा, सोन और नर्मदा नदी जो है ये अमरकंटक की पहाड़ से निकलती है, लेकिन गोदावरी नदी जो है ये महाराष्ट्र के नासिक के पास त्र्यंबकेश्वर से निकलती है। निम्नलिखित में से वह नदी कौन सी है जिसका उद्गम भारतीय क्षेत्र में नहीं है? वह नदी कौन सी है जिसका उद्गम जो है वो भारतीय क्षेत्र में नहीं है? रावी नदी, चिनाब नदी, महानदी या फिर ब्रह्मपुत्र। रावी, चिनाब, महानदी या फिर ब्रह्मपुत्र। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि ब्रह्मपुत्र नदी जो है इसका उद्गम स्थल भारत में नहीं है। ब्रह्मपुत्र नदी की अगर बात करें तो ब्रह्मपुत्र नदी जो है ये तिब्बत के मानसरोवर झील के निकट से निकलती है। तिब्बत के मानसरोवर झील के निकट से निकलती है ब्रह्मपुत्र नदी। तो इस प्रकार से ये भारत में इसका उद्गम स्थल नहीं है। महानदी, नर्मदा तथा सोन नदियाँ कहाँ से निकलती है? कौन कौन सी नदी है? महानदी, नर्मदा तथा सोन नदियाँ जो है ये कहाँ से निकलती है? ग्वाल पहाड़ी से, अमरकंटक पहाड़ी से, रामगढ़ गुंबद से या फिर पंचमढ़ी पहाड़ी से। ये कहाँ से निकलती है? तो ये निकलती है कहाँ से? अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है। महानदी, नर्मदा और सोन नदियाँ जो है ये अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है। निम्नलिखित में से वह नदी कौन सी है जिसका उद्गम भारतीय राज्य क्षेत्र में नहीं है? कौन सी वो नदी है जिसका उद्गम भारतीय राज्य क्षेत्र में नहीं है? रावी नदी, घाघरा नदी, गोदावरी नदी या फिर झेलम नदी। रावी, घाघरा, गोदावरी या फिर झेलम नदी। तो यहाँ पर घाघरा नदी जो है इसका उद्गम भारत में नहीं है। इसका उद्गम स्थल कहाँ है? तिब्बत है। इसका उद्गम स्थल जो है ये कहाँ पर है? तो ये तिब्बत में है।
निम्नलिखित नदी युग्मों में से कौन ज्वार नद मुख का निर्माण करती है? कौन सी नदी है जो कि ज्वार नद मुख का निर्माण करती है? तो कृष्णा एवं कावेरी, कृष्णा एवं गोदावरी, नर्मदा एवं तापी, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र। तो हमें बताना है कि कौन सी नदी जो है वो ज्वार नदमुख का निर्माण करती है या फिर एक्चुअरी का निर्माण करती है। तो ये नदी कौन सी है? ये नदी है नर्मदा एवं तापी। नर्मदा एवं तापी जो नदियां हैं इसमें गाद की कमी होने के कारण ये डेल्टा का निर्माण नहीं करती है, बल्कि ये ज्वार नदमुख का निर्माण करती है। अब एक चीज़ यहाँ पर और हम लोग देख लेते हैं इस प्रश्न के साथ में कि बार बार डेल्टा और ज्वार नदमुख या फिर एक्चुअरी का जो जिक्र हम लोग कर रहे हैं, तो डेल्टा और ज्वार नदमुख में क्या अंतर होता है? ज्वार नदमुख को ही एक्चुअरी कहा जाता है, तो डेल्टा और ज्वार मुद में, ज्वार नदमुख में क्या अंतर होता है? तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि जो नदियाँ अपने साथ में गाद या फिर अवसाद लेकर के आती हैं और मुहाने पर उन अवसादों के साथ यानी उनके जमाव के कारण त्रिभुजाकार, जैसे कि कहा जाए कि त्रिभुजाकार जमाव के साथ डेल्टा का निर्माण करती है, यानी कि त्रिभुजाकार जमाव जो होता है उसके साथ में वो क्या होता है, त्रिभुज के आकार में फैल जाती है और उसके बाद उस वो त्रिभुजाकार का निर्माण करती है, तो उसे डेल्टा कहा जाता है। लेकिन वहीं पर देखा जाए कि नदी के मुहाने पर जिसमें गाद नहीं होता है, ठीक है, या फिर कम मात्रा में होता है, तो वहाँ पर उसके मुहाने पर सरकरी या फिर गहरी घाटी होती है और उसे क्या कहते हैं, तो उसे एक्चुअरी या फिर ज्वार नदमुख कहा जाता है। तो गहरी या फिर संकरी जो घाटी होती है तो नदियाँ उसमें जाकर के गिरेंगी तो उसे ज्वार नदमुख या फिर एक्चुअरी कहा जाएगा। और अगर अपने साथ में गाद लिए हुए है तो वहाँ पर उसके मुहाने पर क्या होता है, त्रिभुजाकार बन जाएगा, तो उसे डेल्टा कहते हैं। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? बताना है कि प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है, तो ये महानदी है, कावेरी है, नर्मदा है या फिर गोदावरी है। प्रायद्वीपीय भारत का अर्थ हुआ कि भारत के नक्शे में हम लोग देखेंगे नीचे का हिस्सा जो कि ये तीनों तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है, तो इसे ही प्रायद्वीपीय भारत कहा जाता है। प्रायद्वीप का अर्थ ही होता है कि तीन तरफ से समुद्र और एक तरफ से स्थल, तो उसे प्रायद्वीप कहा जाता है। तो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है, या फिर ये भी कह सकते हैं कि दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है, तो ये नदी जो है गोदावरी है। कौन सी है? गोदावरी नदी है। गोदावरी नदी की अगर टोटल लंबाई की हम लोग बात करें तो ये चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है, चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है। और गोदावरी नदी को हम लोग दक्षिण गंगा या फिर वृद्ध गंगा के नाम से भी जानते हैं। यानी कि अगर आपसे प्रश्न ये पूछ दे कि दक्षिण की गंगा किसे कहते हैं, तो गोदावरी नदी को कहते हैं। तो इसी कारण से इसे दक्षिण गंगा या फिर वृद्ध गंगा के नाम से भी जाना जाता है।
निम्नलिखित में कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर बहती है? तो कौन सी नदी है जो कि भ्रंश घाटी से होकर बहती है? कावेरी, गोदावरी, चंबल या फिर नर्मदा। तो भ्रंश घाटी से होकर के बहने वाली जो नदी है ये है नर्मदा नदी। कौन सी है? नर्मदा नदी है। अब हम देखते हैं कि भ्रंश घाटी क्या होती है, भ्रंश घाटी से क्या समझते हैं। तो जैसे कि भ्रंश घाटी क्या है कि एक तराई क्षेत्र है। भ्रंश घाटी एक तराई क्षेत्र है जहाँ पृथ्वी की टेक्टोनिक प्लेटें जो होती हैं वो अलग हो जाती है या टूट जाती है, तो वहाँ निर्मित होती है, तो उसे ही हम लोग भ्रंश घाटी कहते हैं। तो नर्मदा जो है वो भ्रंश घाटी से होकर के बहती है। एक चीज़ इसके साथ में और हम लोग देखेंगे कि नर्मदा जो है ये भारत की तीसरी बड़ी नदी कही जा सकती है। नर्मदा को तीसरी सबसे बड़ी नदी भारत की कही जा सकती है नर्मदा को। नर्मदा तो पता ही है कि ये मध्य प्रदेश के अमरकंटक पहाड़ से निकलती है और नर्मदा को दो पर्वतों के बीच की नदी भी कहा जाता है। नर्मदा को और क्या कहा जाता है? दो पर्वतों के बीच की नदी भी कहा जाता है, क्योंकि ये विंध्य और सतपुड़ा पर्वत के बीच में बहती है। निम्नलिखित में वह नदी कौन सी है जो एक विभ्रंश घाटी से होकर बहती है? तो एक विभ्रंश घाटी से होकर बहने वाली नदी कौन सी है? कृष्णा, महानदी, गोदावरी या फिर नर्मदा। ये नदी कौन सी है? तो ये नदी है नर्मदा। विभ्रंश घाटी से बहने वाली नदी है नर्मदा। दक्षिण भारत के पठारी प्रदेश को कौन सी नदी दो भागों में विभाजित करती है? दक्षिण भारत के पठारी प्रदेश को कौन सी नदी दो भागों में विभाजित करती है? तो ये माही नदी है, साबरमती है, तापी है या फिर नर्मदा है। दक्षिण भारत के पठारी प्रदेश को कौन सी नदी दो भागों में विभाजित करती है? तो ये नदी है नर्मदा नदी। हिमालय काटकर एवं बहकर आने वाली नदियां हैं। हिमालय को काटकर या फिर हिमालय से बहकर आने वाली नदियां कौन सी है? ब्रह्मपुत्र, सिंधु, गंगा, सतलज, ब्रह्मपुत्र, यमुना, सतलज, सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र, सतलज, सिंधु। ठीक है, तो हिमालय काटकर एवं बहकर आने वाली नदियां जो है ये कौन सी है? तो ये नदी कौन सी हो जाएगी? तो ये होगी ब्रह्मपुत्र, सतलज और सिंधु। ब्रह्मपुत्र, सतलज और सिंधु नदियां होगी ये। दक्षिण भारत की नदियों में सबसे लंबी नदी है। दक्षिण भारत की जो नदी है उसमें सबसे बड़ी नदी, सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो कावेरी, नर्मदा, गोदावरी या फिर कृष्णा। कौन सी नदी है जो कि सबसे लंबी नदी है? तो सबसे लंबी नदी दक्षिण भारत की है गोदावरी नदी। गोदावरी नदी है, इसकी लंबाई कितना है? तो चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है, चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर।
निम्न नदियों में से सबसे अधिक पथ परिवर्तन किया है। किस नदी ने सबसे अधिक पथ परिवर्तन किया है? कोसी नदी, गंगा नदी, सोन नदी या फिर गंडक नदी। किस नदी ने सबसे अधिक पथ परिवर्तन किया है या फिर अपना रास्ता बदलने के लिए किस नदी को जाना जाता है? तो ये हो जाएगा कोसी नदी। कोसी नदी ने सबसे अधिक अपना रास्ता बदला है। निम्नलिखित में से किस नदी को वृद्ध गंगा के नाम से जाना जाता है? तो वृद्ध गंगा के नाम से किसे जाना जाता है? तो आगे यहाँ पर पीछे हम लोगों ने क्या देखा था, एक्सप्लेन करके मैंने बताया था आप लोगों को कि वृद्ध गंगा किसे कहा जाता है। तो कृष्णा नदी को, कावेरी नदी को, गोदावरी नदी को या फिर महानदी को। तो यहाँ पर देखेंगे कि गोदावरी नदी जो है, तो गोदावरी नदी को वृद्ध गंगा या फिर दक्षिण गंगा, वृद्ध गंगा या फिर दक्षिण गंगा के नाम से भी जाना जाता है। तो वृद्ध गंगा किसे कहेंगे? गोदावरी को कहेंगे। कौन सी नदी भ्रंश द्रोणी से होकर बहती है? भ्रंश द्रोणी से होकर के कौन सी नदी बहती है? गोदावरी नदी, कावेरी नदी, नर्मदा नदी या फिर सोन नदी। कौन सी नदी है जो भ्रंश भ्रंश द्रोणी से होकर बहती है? तो ये हो जाएगा नर्मदा नदी जो है ये भ्रंश द्रोणी से होकर बहती है। निम्नलिखित में से कौन भूमि बंधित नदी है? भूमि बंधित नदी कौन सी है? लूनी नदी, नर्मदा नदी, तापी नदी या फिर कृष्णा नदी। भूमि बंधित नदी जो है ये कौन सी है? तो ये हो जाएगा लूनी नदी। लूनी नदी एक भूमि बंधित नदी। मानस किस नदी की उपनदी है? तो ये किस नदी की उपनदी है? कृष्णा नदी की, ब्रह्मपुत्र नदी की, गोदावरी नदी की या फिर महानदी की। मानस किस नदी की उपनदी है? तो ये है ब्रह्मपुत्र नदी। मानस जो है ये ब्रह्मपुत्र नदी की उपनदी है। ब्रह्मपुत्र नदी के दाहिने ओर से जाकर के मिलती है ये मानस नदी, ठीक है। ये मानस नदी ब्रह्मपुत्र के दाहिने ओर से जाकर के मिलती है, इसकी ये सहायक नदी है। ब्रह्मपुत्र की ये क्या है? सहायक नदी है। गोदावरी नदी का उद्गम स्थल है। गोदावरी नदी का जो उद्गम स्थल है वो कहाँ है? तो जनापाव पहाड़ी, ब्रह्मगिरी पहाड़ी, मुल्ताई नगर, त्र्यंबकम गांव। तो गोदावरी नदी का जो उद्गम स्थल है ये कहाँ पर है? तो ये नासिक के पास, यानी महाराष्ट्र में नासिक के पास त्र्यंबकेश्वर, त्र्यंबकेश्वर से निकलती है। यानी कि यहाँ पर इसका जो सही जवाब होगा ये क्या होगा? त्र्यंबक गांव, त्र्यंबक गांव जो है यहाँ से गोदावरी नदी निकलती है। तो इस प्रकार से हम लोगों ने भारत की नदियों और बांध से संबंधित प्रश्नों को देखा यहाँ पर। इसी तरह से और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल के साथ में बने रहें। वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर कीजिए, कमेंट करके बताइए कि वीडियो कैसा लगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।